हर फैमली की एस्पिरेशन होती है कार देने की बट नावड़ेज दा प्राइस आफ कार्ड है इंक्रीज़ तू मच तो ऐसे में ये डिसाइड करना काफी मुश्किल हो जाता है कि हमारे बजेट के हिसाप से बेस्ट कार्ड कौन से अवलेबल है बट नो वरीज आज हम आपके लिए लेक रहा है टॉप सेवन चीपेस्ट कार्ड जो कि इंडिया में एवलेबल है राइट नो और जो कि अपने प्राइजिंग के हिसाप से बेस्ट वैल्यू डिरिवर करते हैं तो हेलो दोस्तो स्वागे था आपका हमारे चैनल डिवन देशी में विदाउट वेस्टिंग अनी टाइम लेट स्टार्ट के विडियो नमबर सेवन नमबर सेवन पर आती है मारूती सुजू की और्टो के टेन चलिए इसके प्राइजिंग देखते हैं अल्टो के टेन के प्राइजेज 3.99 लाक से स्टार्ट होते हैं और 5.96 लाक तक जाते हैं दिस कार्ड हैज एम्टी और मैनुल बोट टांस्मिशन्स चलिए अब इसके इंजन स्पेसिफिकेशन देखते हैं यहाँ पे 1.0 लीटर इंजन जो के 67 PS के पीक पावर और 89 Nm का पीक टॉक जेनरेट करते हैं टॉकिंग अबाउट माइलेज दिस कार्ड है 24.39 के माइलेज इन पेट्रोल और CNG में 33.85 माइलेज देखने को मिल जाती है चलिए अब इसके डाइमेंशन्स देखते हैं अल्टो के 10 एक A-Segment Hatchback है तो यहाँ पे इसकी लेंथ 3.5 मीटर के आसपास देखने को मिलती है 214 लीटर बूट स्पेस और 167 mm GND इसके डाइमेंशन्स के कुछ इंपर्टन असपक्ट है चलिए अब इसके तॉप फीचर्स देखते है इसकाड है 7-inch infotainment system विट Android Auto, Apple CarPlay, Dual Airbags, ABS, EBD, Remote Center Locking, Partial Tray and Front Power Window जिसके कुछ नोटेबल फीचर्स है नाँ लेट्स मूव तो नमबर 6 नमबर 6 पे आती है Maruti Suzuki Eco चलिए इसके pricing देखते है Maruti Eco के prices 5.32 लाक से स्टार्ट होते हैं और 6.58 लाक तक जाते हैं इंट्रेस्टिंग तिंग इस, इसकाड इवलेबल इन बोथ 5 और 7-seater configurations चलिए अब इसके engine specifications देखते है Maruti Eco 1.2 लीटर engine में एवलेबल है क्योंकि 80 PS के peak power और 105 Nm के peak dock निकालती है इसकाड है 20.20 Km mileage in patrol and 27 km mileage in CNG चलिए अब इसके dimensions देखते है Maruti Eco एक van type card है तो यहाँ पे इसके length 3.6 meter के आसपास है साथ में 500 L का boot space और 160 mm Ground 10 इसके कुछ notable dimensions features है चलिए अब इसके top features के तरब बटने है तो this card है dual airbags, ABS IBD, rear parking sensor, manual AC and manual windows यहाँ पी इसका 4.5 meter के turning radius अपने segment में काफी कम है चलिए अब move करते है हमारे list पे number 5 पे number 5 पे आती है Maruti Suzuki Espresso चलिए बिसके pricing देखते है Espresso के prices 4.26 lakh से start होते है और top end variant 6.12 lakh तक जाती है This card is available in both AMT and manual transmission चलिए इसके engine specifications देखते है This card has same engine as Alto K10 1 liter engine which offers 67 PS peak power and 89 Nm peak torque Patrol में यहाँ पे 24.44 kmpl के mileage और CNG में 32 km के mileage देखने को मिलती है चलिए बिसके dimensions देखते है Espresso यह segment hatchback है यहाँ पे इसके length 3.5 meter के आसपास है Talking about seat boot space 2.40 liter boot space available है और 180 mm के good ground clearance इस car के कुछ positive dimensional aspects है Let's move to top features इसमें आपको 7-inch infotainment system with Android Auto, Apple CarPlay, Electrically Adjustable ORVM, Partial Tray, Front Power Windows and 14-inch wheels इसके notable features चलिए दोस्तों मूव करते हैं नंबर 4 पे नंबर 4 पे आ जाती है Maruti Suzuki Celerio चलिए इसके pricing देखते है Celerio के prices 5.37 lakhs से start होते हैं और 7.05 lakhs तक जाते हैं चलिए अब मूव करते हैं इसके engine specifications में Celerio में भी same 1-liter engine देखने को मिल जाता है जिसके specifications हमने आपको पहले ही बता चुका है Talking about mileage 25 kmpl के mileage देखने को मिलती है पेट्रोल में and 34.43 km in CNG चलिए अब इसके dimensions देखते हैं Celerio भी a hatchback car This has 3.7 meter length Talking about its boot space 313 liter का boot space देखने को मिलता है 165 mm ground clearance चलिए अब मूव करते हैं इसके top features पे This card has front fog lamps 7 inch infotainment system with android auto apple car play Height adjustable driver seat, rear defogger 14 and 15 inch wheel options, keyless entry चलिए अब हमारे list में मूव करते हैं number 3 पे तो number 3 पे आ जाती है Maruti Suzuki Wagner चलिए इसके pricing देखते हैं Wagnaar के prices 5.55 lakhs से start होते हैं और 7.38 lakhs तक जाते हैं चलिए अब इसके engine specifications देखते हैं तो this card is available in 2 engine options एक 1 liter engine option जो कि आपको प्रीवियस सभी cars में देखने को मेलें और next is 1.2 liter engine जो कि 89 PS की peak power और 130 Nm peak top डिलिवर करते हैं Talking about its mileage this has 23.5 kmpl mileage in petrol and 34 km mileage in CNG चलिए अब इसके dimensions देखते हैं तो Maruti Suzuki Wagner भी A segment hatchback है तो this has 3.6 meter length अगर बूट space की बात करें तो this has massive 341 liter boot space और यह आप आपको ground clearance 165 mm के आस पास देखने को मिलता है चलिए अब मूफ करते हैं इसके top features पे तो Wagner has front fog lamps 7 inch infotainment system with android auto apple carplay electric foldable ORVMs 14 inch alloy wheels rear wiper wasser इसके कुछ notable features हैं चलिए अब मूफ करते हैं हमारे list में number 2 पे number 2 पे आती है Maruti Suzuki Swift चलिए इसके pricing देखते हैं Swift के prices 6.49 lakhs से start होते हैं Top end variant 9.60 lakhs में available है चलिए अब बात करते हैं इसके engine specifications के Swift 1.2 liter petrol engine में available है जो कि 89 PS के peak power और 130 Nm के peak dock deliver करते हैं This card has 25 kmpl mileage in petrol और यह card अभी फिलाल CNG में available नहीं है Talking about its dimension This is again a segment hatchback तो यहां पर आपको इसके length 3.8 meter के आसपास देखने को मिल जाती है Talking about its boot space तो यहां पर 265 liter के boot space देखने को मिलता है और 163 mm की ground prints देखने को मिल जाती है चलिए अभी इसके कुछ top features देखते है This card has front LED fog lamp LED DRL projector headlamps 9 inch infotainment system with android auto apple car play rear parking camera auto folding ORVMs 15 inch alloy wheels इसके कुछ notable features है चलिए friends अब move करते है number one पे Number one पे आती है इंडिया के best selling car Tata Punch चलिए इसके prices देखते है Tata Punch के prices 6.13 lakhs से start होते है and top end variant 10.20 lakhs में available है चलिए इसके engine specifications देखते है Tata Punch has 1.2 liter engine which offers 87 PS powered and 130 Nm peak torque this has 19 km petrol mileage and 27 km mileage आपको CNG में भी available है चलिए अब बटते हैं इसके dimensions के दरफ Tata Punch is a micro SUV तो यहां पे इसके length 3.8 meter के आसपास देखने को मिल जाती है साथ में 366 liter का boot space and 187 mm ground clearance इसके कुछ notable dimensional aspects है चलिए अब बटने इसके top features के तरफ तो Tata Punch is a fully loaded SUV है यहां पे सभी premium features देखने को मिल जाते है यहां पे LED DRLs, projector headlamps, roof rails, 16-inch alloy wheels, tire pressure monitoring system, sunroof, push engine start-stop, adjustable headrest, armrest, इसके कुछ notable features Friends, यह थी इंडिया में available top 7 cheapest cars दोस्तों आपको इन में से कौन सी कार्ड best लगी और कौन सी कार्ड खिलने का सोच रहे है कमेंट करके हमें ज़रूर बताए बाकि आपको वीडियो कैसा लगा वह भी ज़रूर बताए अगर वीडियो अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक करिए चैनल को सब्सक्राइब करिए और आपका वीडियो देखने के लिए थैंक्यू सो मच थैंक्यू